Hey guys, welcome back to another episode of recipes by Priyanka तो आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ यह वेच चीज मयोनीस सेंडविच की रेस्पी जो बनाने में बहुत जल्दी बन जाता है और बच्चों की टिफिन में भी से दे सकते हैं तो यह सेंडविच बनाने के लिए सबसे पहले हम इसकी स्टफिंग तियार करेंगे तो यहां मैंने एक बारी कटी हुए प्याज ली है और यह आधी बारी कटी हुए सिम्ला मिर्च आड़ करेंगे इसमें इसमें यह एड़ करेंगे फ्रोजन स्वीट कॉर्न तो इसे मैंने चार से पांच मिनट के लिए पानी में बॉइल कर लिया था इसके साथ ही मैं एड़ करूंगी यह टू टेबल स्पून ऑफ मियोनीज अब नेक्स्ट मैं इसमें एड़ करूंगी हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर इसके साथ ही इसमें जाएगा यह थोड़ा सा नमक तो गाइज मिक्स योर करें कि नमक थोड़ा कम ही उसकरें क्योंकी मैयोनीज में भी नमक होता है अब इसे अच्छे से सभी चीजों को मिक्स कर लेंगे तो यहां हमारी स्टफिंग तयार है तो अब चलते हम नेक्स्ट प्रोसेज में तो यहां मैंने दो ब्रेट की स्लाइसेज ली है तो अब इन दोनों ब्रेट की स्लाइसेज पर मैं लगाऊंगी बटर तो बटर को अच इस stuffing को एक bread की slice पर अच्छे से spread कर देंगे अब यहाँ पर हम लेंगे यह cheese slice तो एक cheese slice इस पर में रख दूँगी तो यहाँ पर आप कोई भी cheese ले सकते हैं इस टोटली और चॉइस और यह bread हम इसके उपर ऐसे cover कर देंगे अब चलते हम गैस की तरफ तो यहाँ पर हमें इसे toast करना है तो इसकी उपर की side में भी हम थोड़ा सा butter spread कर देंगे और इसे अच्छे से हमें toast करना है on a medium flame तो यहाँ पर हम इसे पलट देंगे sandwich को सेखते समय हमें बहुत ज़्यदा प्रेस नहीं करना है नहीं तो इसस्टफिंग बाहर आने का भी डर है और इस side भी हम थोड़ा सा butter spread कर देंगे और एक बर फिर हम इसे पलट देंगे तो दोनों side से हमें अच्छे से इसे golden brown होने तक सेख लेना है तो लीजी बस तयार है यह हमारा sandwich तो चलिए हम इसे plate out कर लेंगे तो अब इसे हम बीच में से कट कर लेंगे तो यह देखे इसके अंदर के स्टफिंग कितनी क्रीमी और डिलिसियस लग रही है तो अगर आपको मेरी यह sandwich की recipe पसंद आई हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें अपने friends and family के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को subscribe करें ऐसी और भी recipes के लिए तो मिलते हैं हम लोग next वीडियो में तब तक के लिए bye bye and thank you friends